प्रिबान तो स्वागत है आप सब लोगों का रिसूर्स यूपी पीस सी के एक नए वीडियो में यह हमारा बीपीस का है और यह हमारा टेस्ट नंबर थ्री है ठीक है और यह इसका वीडियो में अप्लोड करने जाने कुछ देर बादी तो इसको आप अच्छे से देख लो और सारे कोशन को अच्छे से अटेम्ट कर लेने से कुछ भी नहीं कर पाओगे इससे तो अच्छा टेम्ट ही मत करो अगर करना है तो पूरा करो वरना एक दू मिनट से आपको क तो क्योंकि जी तरीके से UPSS विल्कुल नजदीक है BPS से भी आपका नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है तो इस तरीके से आप इसको अटेंट कर लो हम बढ़ते हैं कोशन देखते हैं ठीक है बी थाउमस आर मिटकॉफ सी जेम्स मिल एंटी विस्वनात का सिनात राजवाडे ठीक है तो बात करें यहाँ पर अगर आपने इसको पढ़ाया कहीं देखा होगा तो आपको समझ में आएगा जेम्स मिल एक स्कॉर्टिस दर्सनिक है स्कॉर्टिस दर्सनिक और इतिहासकार और अर्थसास्त्री है मिल दर्सनिक कटरवाद का प्रतिनिती है एक विचार धारा जिसे उपियोगितावाद के नाम से भी जाना जाता है उपियोगितावाद ने दर्सन के लिए वैग्यानिक आधार के साथ साथ राजनीती और अर्थ जेम्समिल ने 1808 में उपियों कितावाद की स्थापना करने माले जेरेमी बेंथम से परचित हुए मतलिब ये उनके बारे में पूरी एक तरीकी सो डिटेल चीजे बताए गई हैं तो उन्होंने यूरोपी पाठकों के बीच उप महादीब की लगातार पिछडे और अभी किस सिच भीकों भी लोग पर ये बनाया अपनी बुस्त में मिलने भारती थी आज को तीन काल खंडों में अर्धात हिंदू मुसलिम और इसाही में विभाचित किया था मुटा मुटा अगर समझोगे तो यहां पर सी ऑप्सन हो जाएगा आपका जेम्समिल लेकिन डारेक्ट की अब यह चार निये गए हैं एक यहां पर कह रहे हैं कि परदा प्रिथा सती बाल विवा और बो विवा जैसे कुछ पुरानी और सूसर कारी सामाजिक प्रिथा प्रिथा है परंप्राय मौजूद थी जो 18 सताब्दिगास पास सही हो जाएंगी नेक्स्ट कहरें कि ब्रह्म समाज के लिए निमलिकित में से कौन सकतन सही है आपसन फर्ष्ट इसने मूर्ति पूजा का विरोध किया सेकिन इसने वेदों की अचुकता की वकालत की थर्ड इसमें अन्य ध ब्रह्म समाज के वादि में कह रहे हैं आपको तीन ऑपसर दिये गए हैं ठीक है अब अध्यान से रभ देखोगे तो आपको कि यहां पर समझ में आ जाएगा तो अगर कुछ चीजी समझोगे तो पता चलेगा कि क्या इसमें होगा ब्रह्मों का साब्दिक अर्थ है वह जो ब्रह्मा की पूजा करता है ब्रह्म समाज की सुरुवाद 20 अगस्त 1828 को राजा रामोहन राय और देवेंद ना टेगोर द्वारा कलकत्ता में उस समय के प्रचलीत ब्रह्मारवाद विसे इस रूप से कुलीन प्रथाओं के सुधार के रूप में की गई थी ठीक है तो मतलब राजा रामोहन राय और देवेंद ना टेगोर उस समय के प्रचलीत ब्रह्मारवाद विसे इस रूप से कुलीन प्रथाओं के सुधार के रूप में ब्रह्म समाज ने सदी के बंगाल पनर जागरन के सुरुवाद की ब्रह्म समाज जाती परन थे धर्म के बीच आते थे तो फिर आंसर देखोगे तो आपका यहां पर सी हो जाएगा सुरी हां यह फर्स्ट और थर्ड हो जाएगा सिकेंड आपका यहां पर गलत हो जाएगा इन्होंने का कि इसने वेदों की चुकता की वकालत की तो ऐसा नहीं था नेक्स्ट है कि अलीगड आंदोलन के स अफिर दोर ये बारे बात हो रही है तो क्या ये चीज इसे समधिते है पहले ये देखो आप्टीक है तो अलीगण आंदोलन आपका 1875 में सरस्य नहीं मथ खान ध्रास शुरू किया गया एक सुधवादी अंदोलन था इस अंदोलन को तो कही तो राजा रामोंन राय लोगोंने कई चीजों को सुधार करने की वैसा ही सम्थिनक कुछ ये बी है अगर अग्रेजी सिक्षा के माध्यम से मुसल्मानों को अधुनिक बनाने का कारे किया हलाकि सेयाद एमद खान ने कुरान को अंतिम प्रमाड माना लेकिन वो पश्मी विग्यानिक सिक्षा को कुरान की सिक्षाओं के साथ सामझे से स्थापित करना चाहते थे अजिन की व्याक्या सामकारिन तरकवाद और विग्यान के प्रकास में की जानी थी सर सेयर एमद ने पश्मी कारियों का भारती बाज़ाओं में अनुमात करने के लिए 1844 में अलिगर्ड में साइंटिफिक सोसाइटी की भी स्थापना की थी तो इस तरीके से कुछ चीजे और हैं जो इनके बारे में सकते हैं तो आंसर की बात करेंगे तो फिर हमारा फर्स्ट नहीं सही होगा ठीक है फर्स्ट नहीं सही होगा और सेकेंड भी आपका सही है इसके सुरब मौलाना अभूलकलाम तो जब आप इस तरही किस देखते हैं कि सिकेंड गलत है सिकेंड गलत है यह भी गलत है अब इन दोनों में कोई होना चाहिए तो सी आपसर नमाना यापर सही है ठीक है तो एक कथन के रूप में कोशन पूछ रहे कि वह इंडियन नेशनल एसोसियेशन के संस्थापक सदिस थ उन्हें ट्रंपेट वक्ता कहा जाता था उपरियुक्त कतनों में से किस का वर्णन किया जा रहा है ठीक है प्रोफेसर तो आपसर ने के रहे विश्नु सास्त्री चिपलूड कर भी सुरेंदनात बनर्जी सी खुदीराम बोस याटी जगदीश चंद बोस तो अब बताना है कि इसमें कौन सा सही होगा हुआ इंडियन नेशनल एसोसेशन के संस्थापक सदस्वर में ते एक थे ठीक है ये इनका कहना है तो अगर अंसर की बात करें कि यहां पर हमारा क्या अंसर होगा तो उपरियुक्त कतन सुरेंदनात बनर्जी को दर साते हैं ठीक है उन्हें zo dalla को जाता है कि नीश्टक अमना कौशन की कंपनी ने राजयसों के नियमत प्रवा की उमीद में इस्थाई बंदोबस्ती की सुरुआत की हलाकि इस्थाई बंदोबस्ते के बाद के सुरुआती दसकों में जमीदार नीमित रूप से राजसों मांग का बुक्तान करने में भी फर रहे इस संदर में जमीदारों ने बुक्तान में चूप क्योंकि आपसाने शुरुवाती मांगे बहुत उची थी सेकेंड करसी उपज़ की कीमिते कम हो गई थर्ड फसल की परवाग किये बिना राजे सो अपरवरतनी था और समय पर वक्तान करना पड़ता था फूर्थ इस थाई बंदवस्त ने सुरू में जमिदार के रहया से लगान वसूल करने के सकति को सीमित कर दिया तो नीचे दिये पढ़ोगे तो चीज़े कुछ क्लिए हो जाएंगी तो आपका आंसर बहुत अच्छे से आ जाएगा यहनि ब्यों अपसन आपका फॉस्ट से कंड़ा फॉर्थ चारों ही या आपर सही बता रहे हैं ठीक है यह मारा English translation है इसको भी देखते चलिए मैंने हिंदी को बढ़े हैं से बताया यह है तो जो भी friends English medium से जुड़े तो उन्हें दिक्कत नहीं होगी ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कह रहे हैं कि राष्टी अंदोलन के संदर में तीन जून यूजना किसके वाय सरायकार में प्रस्तावित की गी थी लॉर्ड वेविल भी लॉर्ड मांट बेटन सी सर पैट्रिक लॉर्रेंस और डी लॉर्ड लिल लित्गू ठीक है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कोश्यन देगो जो हिस्ट्री पढ़ते हैं मॉडर्न हिस्ट्री तो मांट बेटन यूजना का नाम सुनते हैं अगर कुछ न लॉर्ड मांट बेटन के बारे में बहुत सरी चीजें दी हैं जैसे कि मांट बेटन का फॉर्मूला भारत को विवाजित करने लेकिन अधिक्ता मेक्ता बनाया रखने का था पांच जुलाई उनीस सो सहतारिस को बिटिस संसर ने भारती सो तंतरता अधनियम पारित किया जि लिकित में से कौन सा सही नहीं है अब यह सही नहीं है पोच रहे अपसन ए बकास्त भूमी मोल रूप से किरायधारों की थी लेकिन बकाय वक्ताना करने के बदले में जमीदारों ने उस पर कपज़ा कर लिया था बी यह अंधोलन बिहार के मुंगेजच छितर में उबरा सी इसका नेतुत राहूर साकरतायन ने किया अंडी आंदोलन सफर रहा क्योंकि जमीदार कास्तकारों के साथ बकास्त भूमी का बंदुबस्त करने पर सहमत हो गए इन में से कौन सा सही नहीं है एट नंबर कोश्चन है तो बात करें तो इसका नेतुत राहूर साकरतायन ने नहीं किया बलकि स्वामी सहजनन सरसुती के नेतुत में किसान सबा के आवाहन पर बड़ी संक्या में किसानों ने जमीदारों और बिटिश प्रसासनी विवस्ता के खिलाब विरोध किया था बकास्त भूमी अंदोलने के हद तक कास्तकारी अधिकारों को बरकरार रखने में सफल रहा आखिरकार जमीदार किरायदारों के साथ बकास्त भूमी के समझाते पर सहमत हो गए तो C option इसका यहाँ पर सही नहीं होगा ठीक है नेक्स्ट है कि भारत के आधुनी के तियास के संदर में मैक्समूलर, मौनियर, विलियम्स, रोथ और ससोन, आरजी, भंडारकर और आरेल, मित्रा में क्या समानता आपसा ने भारत के अतेत की पुना खोच के प्रियास, बी प्रमुक, हडपा, स्थलो के खुदाई, सी वे गांदी जी के घरिश्ट से योगी थी, एंटी ये सभी राष्टवादी समाचार पत्र के संपादक थे तो यह जो इतने नाम हम लोगों ने पढ़े हैं अभी तो बताना है कि किस समन्दी थे तो को बात करें, मोनियर विलियम्स, रोथ, ससून जैसे यूरोपी विद्वानों और आरजी भंडारकर, आरेल मित्रा और बाद में स्वामी विवेकनन जैसे भारते विद्वानों के एतिहासिक सोदों ने भारत के अतीत के गौरव और महनता की एक पूरी तरह से नई तस्विर बनाई तो उपरियूग तो विलियम्स, जोन्स के हलावा अलेकजंडर कनिगम और जेम्स प्रिंसेप ने भी भारत के गौरव साली अतीत की पुना खोज में महतोपोडभोमिका नहीं भाइत हो सरीके से अगर बात करें तो हम कहा सकते कि ऑप्सन ए इसका यह सही अंसर होगा यानि कि यह जो चार-पांच नाम है यह किस से जुड़े हैं तो यह भारत के अतीत की पुना खोज के प्रयास से जुड़े हैं ठीक है ऐसा नहीं कि सारे लोग ही भारत के हिलाव थे कुछ-कु के दोरान सिविल सेवां को इंपीरियल प्रांती और अधीनस्त सेवां में वर्गी करत किया गया था अफसने लॉर्ड एलन बरो बी लॉर्ड लैंसडाउन सी लॉर्ड डलहौजी एंडी लॉर्ड मिटकॉफ बात करें यहां पर तो लॉर्ड लैंसडाउन जो 1888 से 94 बे तक भारत के बाएस अरा थे उनके कारकाल के दोरान सिविल सेवां को इंपीरियल प्रांती और अधीनस्त सेवां में वर्गी करत किया गया इंपीरियल सेवां की बात करोगे तो भरती और नियंतरव प्राधिकारी राज्य सच्यू था जबकि प्रांती सेवां के लिए नियुक प्लस 94 तक भारत में रहे थे ठीक है नेक्स्ट अमाना कोशन पूछ रहा है कि 1883 के इलबोर्ट बिल में यह प्रावधान था कि ब्रिटिस प्रजा का मुकदमा सत्र नया लियों में भारती नया धिस दौरत चलाया जाएगा इस विधेय का यूरोपी लोगों में उग्र विरो कर रहे थे तो अपसा ने इसे वाय सराई रिपंदो और दोरा निरस्त कर दिया गया बी इसमें संसोधन करके यह प्रावधान किया गया कि केवल यूरोपी नयाधी सी यूरोपी विश्यों पर मुकदमा चला सकेंगे सी कह रहे हैं कि इसमें ये प्रावधान चोड़ा गया है कि यदि किसी भारती नहीं थी इसको किसी यूरोपी वेक्ति पर मुकदमा चलाना है तो जूरी 50% यूरोपी सदस होने चाहिए एंडी इनमें से कोई भी नहीं पहली बात तो एक तरीके से मोटर मोटर समझ सकते हैं कि ये उनको प्रावलम थी वो नहीं चाहते थे कि भारती हमारा मुकदमा चला है लेकिन फिर इसका समाधान क्या निकाला गया है बहुत अच्छा कोशन बनाया गया है देखो जो इलबर्ट विल विदेयक 83 में पेस किया गया थे तो सर तुस't ने इलबर्ट जो भारती परिस्त्सथ के कानूनी सलाकारते ने भारती ने अधिश को और डीकार्ण के खिलाफ मामलों एक संसोधन पारित किया जिसके तहित यह एक भारती ने अधिश को अदालत में एक उरोपी का सामना करना है तो 50% उरोपी लोगों की जूरी के आवसकता पढ़ती है या आवसकता थी अंतरता यह विदेयक 25 जनवरी 8084 को क्रिमिनल प्रोडूशर कोड संसोधना दिन्याम 8084 के रोफ में पारित किया गया तो मतलब संसोधन किया गया मोटा मोटा काया सकते है ठीक है तो इससी आप्सन हमारा यहां पर सही हो जाएगा अब मोटी बात है सुचने वाले कि उन्हें इतनी प्रॉब्लम थी कि भारती अगर केस दिखते हैं या मतलब समाधान करते इससे प्र में थी जब हजारों रहयत किसान यूरोपी बागान मालिकों के खिलाफ खड़े थे या क्रोध और अटूट संकल्प का प्रदर्शन था या भारती इतिहास के सबसे उल लेकनी किसान आंदोलन आंदोलनों में से एक बन गया था तो उपरोग तो वाक्यांस वर्णन करता आप सने पवना विद्रो भी बंगाल का नील विद्रो सी दककंदंगे एंटी एक अंदोलन एती फिप्टी नाइन है तो आपका होना चाहिए समतिंग देखो मैं गेस कर रहे थी क्यों कि जब आपको ऐसे देते हैं तो क्या ऐसे कांड हुए होंगे या क्या ऐसी चीजे हुई हो है तो फिकन फ्यूजन क्यों कोई बात ही नहीं है यह रिवोल्ट आपका ऐटी 59 की समय का है तो आप बहुत आराम से भी ऑप्सन है आपका बंगाल का नील विद्रो ठीके अब यह क्या हुआ था तो अठारी सताब्दी के आंते से बंगाल में नील की खेटी की जा रही थी इसका अभ्यास मुक्यता दो रूपों में किया जाता था नीज अबाद और रयोती नीज प्रणानी में बागान मालिक उस भूमी पर नील का उत्पादन करता था जिस पर उसका सेधा नियंतरन होता था अच्छा यह कुछ डिफरेंस दिया गया रहयत और बागान के बारे म 1860 में नियुक्ता आयोग ने पाया कि नील की खेती प्रणाली विसेश रूप से अगरी प्रणाली के कारण दमनकारी प्रकति की थी तो इसलिए यह आपका रिवोल्ट हुआ था आगे बढ़ते हैं फिलाल कोश्चन में नेक्स्ट कोश्चन है नेक्स्ट है कि अपनी वेसिक भारत में निमलिखित में से कौन सा सुधार बेटिय सदिकारियों के उप्यों की तावाद द्रिश्टिकोड के अभिवक्ति नहीं था आप चूकिया पर नहीं था इसलिए ध्यान रखना है आपसे ने विलियाम बेंटिक दौरा सतीप्रथा और बाल सिसुहत्या का उनमोलन सेकेंड है सामाजिक परिवरतन के लिए कानून का सासन एक आवश्यक पूर्वसर्थ है सी है 1835 का सिक्षा मिनट और प्राचवादी जनता के लिए स्थानी भासा में सिक्षा के पच्चिदर थे तो कहरें कि अपनी वेसिक भारत में निमलिक विलियम बेंटिक द्वरत सतीप्रथा और बाल सिसुहत्या का उनमोलन किया क्योंकि वह मिल के प्रबल अनुआई थे कानून के सासन किया उधारना क्या सकता है क्योंकि यह समाज के सुधार की पूर्वसर्थ है प्राचवित कलकत्ता मदर्सा 1781 ऐसियाटिक सोसाइटी और 1784 और बनाराज में संस्कत कॉले 1794 बेज़े से संस्ताहों की स्तापना करके जनता के लिए स्थाई भासा में सिक्षा के प्रक्षदार है और भारती परंपरा में उनकी आस्थाने भारतियों को उनका सच्चा धर्म की ओर वापस लोटाने की इच्छा जगाई तो कुछ चीजें हैं उनको पढ़ते जाना हम बढ़ते हैं फिलाल आगे नेक्स्ट की मार्च 1922 में गांधी की गिरफतारी या गांधी जी की गिरफतारी के बाद की घटनाओं के संदर में निम लिकित कत्थनों पर विचार करें और अजमल खान ने विधान परिस्दों के बहिसकार की वकालत की सेकंड राजगोपालाचारी वल्लाबाई पटेर राजेंद प्रसाद और म. अंसारी विधान परिस्दों में प्रिवेश करना चाहते थे तो उपरियूत कत्थनों में से कौन सासर सही है और अजमल खान अपने हितों और इच्छाओं को सामने रखने के लिए विधान परिस्दों में प्रिवेश करना चाहते थे यदि वे उनकी मांगों को सुईकार करने में विफर रहें तो वे इन परिस्दों के कामकाज में बाधार डालने का आसाहारा लेंगे उन्होंने सुराजवबादियों के स्वरोप में जाना जाने लगा कतन सेकेंड भी गलत है क्योंकि राजगोपालाचारी, वल्लाबाई पटेर, राजेंद प्रसाद और अमे अनसारी ने विधान परिस्दों के भाहिसकार के वकालत की उन्हें no changes के नाम से जाना जाता है, तो यह option उपर नीचे कर दिये गए हैं, इसलिए आपका यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, 14 का वोड़ी हो जाएगा, ना तो पहला सही है और ना ही दूसरा, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा question कि उन्निसवी सदी के भारत के संदर में निम्लिकित कतनों पर विचार करें, इसाई मिस्नरियों ने इस्थानी रिती रिवाजों को संरक्षित करने में मदद की, सिकेंड सिंग सभा अंदोलन का उपदेश सिखों के लिए आधुनिक पश्मी सिच्छा प्रदान करना था, थर्ड बंकिम चंदर चटोपा ध्या कलकत्ता विस्विद्याले के पहले इस नातकों में से एक थे, तो उपर दिए कि कौन सा से सही है, अब अपसान A केवल फस्ट और सेकेंड, B केवल सेकेंड और थर्ड, C केवल फस्ट और थर्ड, D, फस्ट सेकेंड और थर्ड, अब यह उननिसीवी सदी की बात हो रही है, तो 1813 के चार्टर अधिनियम के पारित होने के साथ, इसाई मिस्ट नरियों को बीना किसी प्रती बंद के भारें में प्रिवेश करने के अनमती दे दी गई, है ना, यह कह रहे हैं कि मदद की, एंड तो आप्सन हैं, पर इनकी बारे में अच्छे से पहले पढ़ लो, इसाई मिस्ट नरियां जन जाती लोगों के बड़े पायमाने पर धर्मांतरान के लिए जिम्मेदार थी, और उन पर इस्थानी रिती रिवाजों में हस्त शेप करने का आरूब लगाया गया था, इसलिए कतन फर्स्ट हम अब लोगाया था, यह भी गलत हो जाएता है, फिस तरीके से देखो कि तो कौन सांसे सही हो जाएगा, तो सेंड और थार्ड हमारे यह पर सही हो जाएगा, यानि बंकिम चंद चंद चटो पध्या कलकत्त विस्विद्याले कि पहले इस नातों में से एक थे, और सेंड भी ह हमारा सही है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कोशन है कि वह एक ब्रह्म समा सुधारवादी थे उन्होंने बाल विवा की निंदा की और विध्वा पुनर विवा और अंताजाती विवा की वकालत की हलाकि जब उन्होंने अपनी 14 वर्सी बेटी की साधी कूछ विया अगर बात की जाए यहां पर कि किसकी वारे में बात हो रही है आई होप की थोड़ा सा अगर आब मतलब गिस करोगे तो केसो चंदर सेन ब्रह्म समाज सुधारक थे बात में उन्होंने 1866 में स्वयम अपने स्वयम के अलग भारत के ब्रह्म समाज की स्थापना की जबकि ब् स्वयास किया उन्होंने बाल विवा की निंडा की और 1862 में अपने समाज के विवा संसकार को कानूं द्वारा मानेता दिलाने में मैं तो भूम का निभाई उन्होंने विद्वा पुनर विवा अंतर जाती विवा मतलब यह सारी चीज़ें उन्होंने काफी सारी की एक जो आप यहां पर आ सकते हैं आंसर को तुरंत ही टिक कर सकते तो सी अपसन हमारा यहां पर सही हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन है कि स्वतंतरता संग्राम के दौरान करांतिकारी गत्विदियों के संदर में कामा गाटा मारू होगा कोमा गाटा नहीं होगा कामा गाटा मारू गटना के संदर में निम लिकित में से कौन सा सही नहीं है अलाकि ध्यान रखना है यहां पर सही नहीं है बताना अफसर ने यह भारती इस्टीम सिप था जो पंजाब से लोगों को लेकर कनाड़ा के लिए रवाना हुआ था भी इसने पंजाब में विस्पोटा के स्थिति पै कामगटा मारू उस जहाज का नाम था जिसमें 370 यात्री सवार थे जिन में मुखे रूप से सिक और पंजाबी मुस्लिम प्रवासी थे जो सिंगापूर से कनाड़ा के बैंकुवर जा रहे थे तो यहां पर यह आपसन हमारा यहां पर सही नहीं है यह कहरे कि यह एक भारती नहीं यह एक कमगटा मारू जो नाम है यह एक जहाज का नाम है और इसमें यात्री सवार थे सिक और पंजाबी मुस्लिम प्रवासी थे जो सिंगापूर से कनाड़ा जा रहे थे ठीक है तो इसलिए आपका फस्ट आपसन यहां पर इसका अंसर हो जाएगा हम बढ़ते हैं कोशन के सथंदता संग्रा में राश्ती नेताओं के रण नीतियों के संदर निम लिकित में से किस पर प्राथना की राजनीती करने का आरोप लगाया गया था अपसने मुस्लिम लीग बी नरम पंती सी गरम पंती यह टी बाल गंगा दर तिलाब बहुत सिंपल है बिलकुल आख बंद करके आप लगा सकते हैं ठीक कि नरम पंती लोग को ही राजनीत में मतलब वही प्राथना पत्र लेने और देने वाली बाते कहीं गई थी है ना चलो आगे बढ़ते हैं तो यह रहे हमारे इगलिस टांसलिसन इनको भी देखते चलिए अब बहुत अच्छे टेस् सब्सक्राइब कारण आर के सालविनिक सुरच्छ विधियक और व्यापार विवाद विधियक के पारित होने पर अपनी अस्रुकरती दिखाने के लिए बंफेका गया था तो नीची दिये के कूट को प्योकर के सही उत्तर चुनना है कूट है हमारे वही एज इस वेल कथन सब्सक्राइब करना नहीं इस तरीके से जो अपस्टन रहते आप देख लेना बात करें तो नाइंटी टूंटिएट का सालविनिक सुरच्छ विधियक समाजवादियों और कमनियुस्तों की गत्विधियों पर अंकुस लगाने के लिए पेस किया गया था निटी टूंटि सब्सक्राइब करना का भी प्रावधान था आठ अप्रेल नाइंटी टूंटी नाइन को भागर सिंग और बटके सो अदत ने सेंट्रल लेजिस्लेटर समेली में बंफेका इसका उद्देश हत्या करना नहीं बलकि बहरों को सुनाना था है ना इस तरीके से हमारा ऑप्शन यह आपर सही हो जाता है यानि कि दोनों विबातें आपकी सत्ते हैं आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुशन करें कि निमलिकित में से कौन से कतन भारती राष्टी सामाजी सम्मेलन के लिए सही है ऑप्शन इसका पहला सत्र कलकत्ता में आयुजित किया गया था सेकेंड इसकी अघुनात राव ने 1887 में भारती राष्टी सामाजी समेलन के स्थाफना की थी इसका पहला सत्र 1887 में ही भारती राष्टी कॉंग्रेज्स के सत्र के समनांतर मदराज में आयुजित किया गया था आंसर की बात करेंगे तो D option कह रहे हैं कि केवर इसका थर्ड option आपका यहां पर सही है यह कह रहे है कि इसका पहला सत्र कलकत्ता में आज़ित किया गया तो इसलिए यह सही नहीं है इसकी स्थापना M.G. Ranaade और आनन्द मोहन बोस नहीं इसकी स्थापना M.G. Ranaade और अगनात र अंदोलन की रूप में इसलाम और इसाइध धर्मे परिवर्तन हुए हिंदूओं को फिर से धर्मांतरेत करने के लिए शुरू किया गया था तो निम्ले कितमे से किस अंगठर ने सुद्धी अंदोलन सुरू किया अफ्षा ने ब्रह्म समाज, B. वेद समाज, C. R. महिला सम समाज, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सुद्धी अंदोलन की बात करें तो इसकी सुरूवात, आर्ष समाज के संस्थापक, दयानन सरस्वति और स्वामी स्रध्धानन जैसे उनके अन्वाईयों दारा, 1900 के दसा के सुरूवात में पंजाब में की गई थी, धीरे पूरे भारत में फैल गया, और 1923 में स्वामी सुरध्धानन ने भारती हिंदू सुद्धी मा सवा के स्थापना किया, और उन पूरवरती हिंदूगों के पुनर धर्मांदरार पर जो दिया, जो अतेत में इसलाम या इसाइधर में परिवरतित हो गए थे, तो क्या हो मात्मा गांदी ने जलिया वाला बाग घत्याकंड के संदर में बोला था, भी रॉलेक टैक्ट के बार रविन्ना टैगोर ने बोला था, सी इसे लाला लाजपत राय ने देजद्रोई सभा अधनियम पर बोला था, यटी इन में से कोई नहीं, इस तरीके से बात करें तो य कित पुस्त के भी भारत छोड़ा अंदोलन के दोरा बनी समनांता सरकारें, सी सुधारवादी हिंदू संगठन और डीक करांदिकारी गतिविदियों की वकालत करने वाले समाचार पत्रों अपतिकाएं, युगांतर का नाम कही न कहीं तो सुना ही है, और किसी का नहीं भी स सामिल थे, तो क्या हो जाएगा आपका, करांदिकारी गतिविदियों की वकालत करने वाले समाचार पत्रों पतिकाएं, क्योंकि उस समय ये फोन और डिजिटल चीजे थी नहीं, तो कोई तो कोई मीडियों में होना चाहिए, किसी से भी कम्निकेट करने का, है ना, तो इसलि राजयतवारी प्रणाली, यटी महलवारी प्रणाली, ठीक है, अंग्रेजु धारा सुरू कहेगी निमलिकित में कौन सी भूराजयस प्रणाली, राजयस संग्राय के लिए सीदिक करसकों से सम्मंदीती, तो यह यहां पर डिफरेंस याद रखना, ठीक है, वो कोशन में क् राजयस संग्रे करने के लिए क्रसक रायत से सीधी निपटने के अनमती दी, और किसानों को खेती के लिए नई भूमी सौपनी या अधिग्रायन करने की स्वतंतरता भी दीती, तो क्या हो जाएगा, रायतवारी प्रणाली, ठीक है, यह फिलाल माना 90 नमर कोशन है, तो इं रिकित में से कौन समाज सुधारक और भारती पुनर जागरण के जनक राजा राम मोहन राय से समंदित है यह हैं, अप्सने ब्रामडी कलपत्रिका, सिकन यिसू के उपदेश, यानि की प्रिसिप्स अप जीसस, थर्ड है तुफत उल मुवाहिद्दीन, और फोर्थ ब्रहम समाज, तो नीचे दिएगे कोड को प्योग करके सही उत्तर बताना है, उप्सने केवल फर्स्ट सेकेंड और थर्ड, बी केवल सेकेंड थर्ड और फोर्थ, सी केवल फर्स्ट थर्ड और फोर्थ, यानि कि चार उप्सन दिए गए हैं, अब राजा राम मोहन राय से, इसे, यह चार उप्सन में क्या सही समंदित हैं, क्या-क्या उन्होंने काम की हैं, तो वो चीज़े यहां पर डिटेल में दी हैं, आप डिटेल में अंसर से पढ़ लेना, फिलाहल अगर बात करें, तो डी उप्सन हमारा सही है, यानि कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड और बढ़ने जलने से समंदित है, हलाकि इसमें ऐसे चीजें फॉर्म की गई, जैसे बहुत बढ़े महान सुधारक थे, बट फिर भी कुछ-कुछ लोग लिबरल थे, तो कोई बात नहीं, हम किसी की भी भासा से बेजिती नहीं कर सकते हैं, यह आप्सन दिये गए हैं, आप्सन करने जर्नल बनते 1772-85 तक और वह प्राचवादियों के उससाही समर्थक थे, वारेन हैस्टिंग्स भारत में अंग्रेजी कानून तता अंग्रेजी तोर तरीके लागू करने के पक्ष में नहीं थे, उनका मुख विचार विजीत लोगों पर अपने तरीके से सासन करना थ तो क्या हो जाएगा, बी अफसन हमारा यहां पर सही हो जाता, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कोशन के 1920 में गांधी ने अखिल भारती होमरूर लीक की अध्यक्षिता सुईकार की और संगटन का नाम बदलकर सुराज सभा कर दिया, इस अंदर में सुराज सभा के लिए नि 27 नबर कोशन में हम लोग हैं समय, देखो बात करें तो सितंबर 1918 में बाल गंगा धर तिलक को इंगलेंड के लिए रवाना होना पड़ा, अपेसेंट इस पस्ट नेतर तो प्रदान करने में असमार्त थी और तिलक दूर थे, तो होम रूल अंदूलन बिना किसी नेता की रह आता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कि बीसवी सताप्दी के पुर्वाद के दोरान निम्ली कित्मी से किस मुकदमे ने भारत में मजदूर वर्ग के आंदूलन को कमजोर कर दिया, आपसा ने 1929 का मेरर सडियंतर मामला, भी 1915 का बनारा सडियंतर मामला, सी 1910 का भारत मामला, आणटी 1908 का हावड़ा सडियंतर मामला, तो ये मेरे सडियंतर केस जो होता, 1929 ऐसे समय में आया, जब संपूर पूंजी वादी है ना, जब संपूर पूंजी वादी दुनिया महमंदी से जोज रह थी, जबकि सोवियत रोज का नवोधि समाजबादी असयोग आंदोलन के प्रभाव के संदर में निम लिकित पर विचार करें अंदर प्रदेश में वन कानूनों के अवहिलना सेकेंड चितंबरम पिल्लाई द्वारा तूती कोरिंग कोरल मिल हर्तार थर्ड मिदनापुर का यूनियन बोर्ड विरोधी उपर यूगति में से कौन फर्स्ट और थर्ड यानि कि सिव अफ्सन सही है सितंबरम पिल्लाई तूती कोरिंग कोरल मिल हर्ताल तो यह आपका यहां पर सही नहीं है क्यों कि गुंकि गुंटूर जीले का जो पल्नाडू छेतर नीसो बीस के तरसा के असयोग अंदोलन का खेंदर बन गया था तूती क असन के प्रति असंतोस तीवर सेकिन भारतियों को हतियार रखने के अनमती नहीं थी थर्ड प्रेस को सक्त सेंसेशिप के अधिन रखा गया था तो अपनी वेसिक भारत के संदर में उपरियूगत खतन किसे पूर्तिय सम्मंदित है अपसाने 17 सताब्दी के अंत में भी 18 सताब्दी का उतराद सी 19 सताब्दी के सुरवात में 19 सताब्दी का उतराद मतलब यह जो चीजी हुई है ये कब हुई है यह पूछ रहा है तो 19 सताब्दी का उतराद यानि 2nd half of 19th century अभी राज ज़्यादा हो गया यह सोर मतलब यह डौगी वगरा का आसपास हो रहा है त तो आप अच्छे से इसके तयारी करते रहो और हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू